हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? अच्छे होंगे, खुशहाल होंगे, hp tet की तैयारी जरूर शोर से कर रहे होंगे। तो दोस्तों, आप में से बातों की रिक्वेस्ट थी कि सर हमें क्वेश्चन लाइए, प्रैक्टिस सेट लाइए। ठीक है दोस्तों, तो वो प्रैक्टिस सेट हम आने वाले हैं। ये आपके Physics का प्रैक्टिस सेट स्टार्ट हो गया यहाँ से। तो इसमें Most Important question आपको करा दिए जाएंगे इस, और साइकोलॉजी के भी कुछ दिनों बाद आपके प्रैक्टिस सेट आने वाला है, कल तक या परसों तक आ जाएगा। तो दोस्तों, इन प्रैक्टिस सेट में हम बताना चाहूँगा कि ये कैसे चलेंगे। इसमें आपको Most Important question, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो टॉपिक वाइज, टॉपिक वाइज मिलेंगे और कुछ उस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है, वन लाइनर भी हम आपको लास्ट में प्रोवाइड कराएंगे। वन लाइनर का मतलब है कि ऐसे क्वेश्चन जो आ सकते हैं, जो डायरेक्ट अभी पूछे नहीं गए हैं, उनको हम वन लाइनर के फॉर्म में आपको पढ़ा देंगे। वो क्या है, वो ऐसा है कि कभी वो क्वेश्चन आपकी नज़रों से गुजर जाएगा एक बार, तो कभी आएगा पेपर में तो आपको फ़ायदेमंद रहेगा। तो दोस्तों देखते हैं और करते हैं। Which of the following forces is needed to be pack up your school bag. तो जब आप स्कूल बैग को पैक करते हैं, ठीक है, आप स्कूल में बैग में किताबें डाल रहे हैं, आपने बांध दिया, उसके बाद आपने क्या कर दिया, पैक कर दिया, तो उसके लिए आपको कौन सी force चाहिए होती है, ठीक है। तो जब स्कूल बैग को उठाने के लिए, स्कूल बैग को पकड़ने के लिए, सबके लिए कौन सी force चाहिए होती है, मस्कुलर force. कौन सी चाहिए होती है, मस्कुलर force. हाँ दोस्तों, मैं ये बताना भूल गया कि ये टॉपिक क्या है। इसमें आपका आएगा work force, ठीक है, work force और आपका मोशन। ये तीन टॉपिक जो है, मतलब जो आपके 25 डे क्रैश कोर्स हमने करवाया था, उसके जो डे वन, डे टू और डे थ्री, डे वन, डे टू और जो डे थ्री की जो क्वेश्चंस है, ठीक है, जो वीडियो है वो अगर आपने नहीं देखी है तो वो जाके देख लीजिए। Day one, day two, day three, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी इन क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए। तो जो हमारा 25 डे क्रैश कोर्स Physics है, उसका डे वन, डे टू, डे थ्री देख लीजिए। डे वन है आपका force, डे टू है मोशन, डे थ्री है work. तो इन तीनों टॉपिक से ये क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। ये एक वीडियो नहीं होगी, ठीक है, तीस क्वेश्चन इस वीडियो में होंगे, तीस क्वेश्चन अगले वीडियो में होंगे और तीस क्वेश्चन उससे अगले वीडियो में होंगे। तो ये मिक्स क्वेश्चन होंगे तीनों ही टॉपिक से, और तीन, लगभग तीन मिनट के आसपास वीडियो इस तीन, इस, इस टॉपिक से आएगी, ठीक है, इन तीनों टॉपिक से लगभग आएगी। तो चलते हैं, पहला क्वेश्चन हमने देख लिया कि कौन सी force होती है, मस्कुलर force होती है। कौन सी दोस्तों, मस्कुलर force. ये आपको पता होना चाहिए कि जो मैग्नेटिक force होती है, मैग्नेट, जब मैग्नेट की बात जहाँ की जाती है, मैग्नेट की जो अट्रैक्शन होती है वो मैग्नेटिक force होती है। ग्रेविटेशनल force आपको पता है जो ग्रेविटी की वजह से होती है। इलेक्ट्रोस्टैटिक force पता है आपको जो चार्ज की वजह से होती है। मस्कुलर force होती है जो आपकी मसल्स होती है, मतलब आपने कोई चीज़ अपने मसल की हेल्प से, मतलब मसल की पावर लगाई है, जो भी force उसकी वजह से जनरेट होती है, जिसकी वजह से वो क्या होती है, मस्कुलर force होती है जो मसल से जनरेट होती है।
It is the difficult to walk on ice because, देखो आप वॉक आइस पे करना डिफिकल्ट क्यों है? Pressure is high, pressure is low, friction is high, friction is low. तो आपको पता है कि फ्रिक्शन क्या होता है, लो होता है। क्या होता है? फ्रिक्शन लो होता है आपका कहाँ पे, जो आपकी आइस होती है, आपके जो पैर है, आपके पैर और जो आप बर्फ़ होता है उसके बीच क्या है, फ्रिक्शन जन, इतना जनरेट नहीं हो पाता कि आप उस बर्फ़ पर खड़ सके, ढंग से चल सके, ठीक है, क्योंकि जो बर्फ़ होती है बिल्कुल स्मूथ होती है, ठीक है। तो इसमें फ्रिक्शन क्या होता है, लो होता है दोस्तों। और दोस्तों अगर ये वीडियो, अगर आप हमारे साथ अभी तक जुड़े हुए हैं और आपने हमारी पिछली सारी वीडियो देखी है और नहीं भी देखी है तब भी इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमें सब्सक्राइब हमारे जल्द से जल्द बढ़ाइए, ठीक है, एक हज़ार के माइलस्टोन तक ले जाइए। ये मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपको फ़ायदेमंद लग रही है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिए या अपने दोस्तों से करवाइए। आगे चलते हैं। The velocity of sound in vacuum is, the velocity of sound in vacuum, जो वेलोसिटी होती है साउंड, जो वेलोसिटी ऑफ साउंड होती है वो वैक्यूम में क्या होती है, 332 मीटर पर मीटर पर सेकंड की स्पीड होती है, 330 मीटर पर सेकंड की स्पीड होती है, 220 मीटर पर सेकंड की स्पीड होती है कि 0 मीटर पर सेकंड की स्पीड होती है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा 0 metre per second, option D. 0 metre per second क्यों? क्योंकि दोस्तों जो वेलोसिटी ऑफ साउंड होती है, जो आपकी स्पीड होती है साउंड की, वो वैक्यूम में क्या होती है, जीरो होती है। वैक्यूम में वो ट्रैवल नहीं करती है। क्या नहीं करती है, ट्रैवल नहीं करती है वैक्यूम में।
अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। Two person X and Y take ten hour and twelve hour respectively to travel from Bangladesh to Hyderabad. Then average velocity of X is the average equal to the velocity of Y. मतलब ये बोल रहे हैं कि इनकी एवरेज वेलोसिटी इक्वल होगी। Average velocity of X is less than Y, average velocity of X is more than Y, we can not compare their velocity. तो दोस्तों ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों देखो इसको मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे कंपेयर करोगे। सिंपल सी बात है कि अगर आपको कुछ पता नहीं चल रहा तो आप क्या करोगे, आप अपने आप से डिस्टेंस मान लो, बेंगलोर और हैदराबाद के बीच डिस्टेंस मान लो 120 है डिस्टेंस, ठीक है। अब पर्सन एक्स है तो आप निकाल दो velocity of X, person X, velocity of person X. जब आप वेलोसिटी ऑफ पर्सन एक्स निकालोगे तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम या डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो जो डिस्टेंस है कितना है, 120 है, और टाइम कितना लगा एक्स को, 20 लगा, तो इसकी आ गई 12 किलोमीटर पर आवर। इसकी जो वेलोसिटी आ गई 12 पर किलोमीटर आवर। और दूसरे बंदे की देखो वाई वाले की डिस्टेंस तो उसको भी 120 किलोमीटर है और उसका आवर है 12, तो 12 कम ये आ गए 10 किलोमीटर पर आवर। तो देखो वेलोसिटी किसकी ज़्यादा है, मतलब पर्सन एक्स की वेलोसिटी ज़्यादा है 12 किलोमीटर पर आवर, मतलब ज़्यादा स्पीड से चल रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपके पास, average velocity of X is more than that of Y, मतलब जो एवरेज वेलोसिटी है एक्स की वो ज़्यादा है वाई से, सी इसका आंसर होगा।
The unit of impulse is same that of linear momentum, power, velocity, energy. तो क्या पूछ रहा है कि जो यूनिट ऑफ इम्पल्स है वो सेम है किसके दोस्तों? तो इम्पल्स की यूनिट है सेम है लीनियर मोमेंटम के। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन है पाँच। The unit of impulse is same as that of linear momentum. अब आप बोलोगे इम्पल्स क्या होता है? इम्पल्स दोस्तों जैसे आप गोल्फ खेलते हैं और गोल्फ में आप बहुत कम समय के लिए, ठीक है, किसी, अ, बहुत कम समय के लिए आप बॉल पे क्या करते हैं, पावर force लगाते हैं। जैसे कि आपने बॉल ली, बॉल पे आपने क्या शॉट मारा, जो आपने वो इम्पैक्ट उस पर जो पड़ा, जो बहुत कम टाइम के लिए पड़ा, ठीक है, टाइम कम था और force बहुत ज़्यादा थी। जब टाइम, जब किसी भी चीज़ पे टाइम बहुत कम टाइम पे बहुत ज़्यादा force लगाई जाएगी, बहुत उसको बोलते हैं इम्पल्स। बहुत कम टाइम के लिए बहुत ज़्यादा force लगाई जाएगी उसे बोलते हैं इम्पल्स। तो वो तो लीनियर मोमेंटम के इनकी यूनिट सेम होती है। क्या होती है? न्यूटन सेकंड। क्या होती है दोस्तों? Newton per second, N S minus one, newton, sorry दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं। A mass of 5 kg is acted upon a force of 1 Newton starting from rest. How much a distance covered by the mass in 10 seconds? A mass of 5 kg is acted किस पे हो रहा है? Upon by a force of 1 Newton. पहले तो आप सबसे पहले लिखोगे मास कितना है, मास कितना है, मास कितना है, मास आपके पास 5 kg। अब force कितनी लगी? 1 न्यूटन की force लगी, 1 न्यूटन की force लगी। इनिशियल वेलोसिटी इन यू कितना है, जो आपकी force, जो आपका ऑब्जेक्ट है वो अभी एक जगह ही खड़ा हुआ है, रेस्ट पे है, ठीक है। तो आपको क्या बताना है, how much distance covered by the mass, कितना उसने डिस्टेंस कवर किया। तो आपको पहले तो क्या निकालनी पड़ेगी, आपको पहले तो निकालना पड़ेगा इसका कोई रिलेशन जो आपको पता होगा। आपने अगर force, motion और work वाला चैप्टर कर लिए हैं तीनों, तो आपको पता होगा रिलेशंस। तीन रिलेशन आप में उसमें कराए गए हैं, ठीक है। इनमें से एक रिलेशन है S is equal to U T plus half A T square, ये है आपके एक रिलेशन, ठीक है। अब आप इसमें चेक करेंगे कि इसमें किसका रिलेशन आ रहा है, डिस-, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन का इसमें रिलेशन आ रहा है। और आपको पता है कि जो force है, force का फार्मूला होता है मास और इंटू एक्सेलरेशन, तो मतलब आप एक्सेलरेशन इससे निकाल सकते हैं, force आपको दी हुई है। तो देखो कैसे करेंगे, मास है 5 के जी, force है 1 न्यूटन। अब देखो force का फार्मूला होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, force है 1 न्यूटन तो 1 लिख दो एफ की जगह, मास आपके पास कितना है 5 K G, acceleration into acceleration one by five is equal to A बन गया आपके पास, क्या बन गया, एक्सेलरेशन आ गया आपके पास one by five metre second minus two, ये आ गया एक्सेलरेशन आपके पास यहाँ तक आ गया है। अब आपको रिलेशन पता है S is equal to U T plus half A T square.
डिस डिस्प्लेसमेंट आपको निकालनी है, डिस्टेंस आपको निकालना है। You initial velocity इसमें खुद बोला है कि ऑब्जेक्ट किस पे, रेस्ट पे है, तो यू तो जीरो है, यू है जीरो, तो इसको जीरो डाल दो, ये जीरो बन गया, प्लस हाफ ए एक्सेलेरेशन आपके पास वन बाय हाफ है। टाइम, टाइम कितना है, टाइम इसमें बोला है मास इन टेन सेकेंड, तो टाइम हो गया टेन के दस का स्क्वायर सौ, दस का स्क्वायर सौ हो गया। तो आपका डिस्प्लेसमेंट कितनी आ गई, पाँच दूना दस, दस सौ बटा दस, जीरो जीरो कट गया, तो डिस्प्लेसमेंट आ गई देन टेन मीटर। कितने आ गई दोस्तों, टेन मीटर आपके पास आ गई डिस्प्लेसमेंट, ऑप्शन बी। इतना जी क्वेश्चन था। A light body and heavy body have a equal kinetic energy which have a greater momentum. तो हमेशा ध्यान रखना, अगर किसी की light body and heavy body कोई दो बॉडी है जिनका काइनेटिक एनर्जी सेम है तो मोमेंटम किसका ज़्यादा होगा, हमेशा हैवी बॉडी का ज़्यादा होगा। मोमेंटम किसका ज़्यादा होगा, हमेशा हैवी बॉडी का ज़्यादा होगा। A man pulls a bucket out of well by means of a rope. The work done by the gravity is. देखो, जब आप force किसी और डायरेक्शन में लगा रहे हो और work किसी और डायरेक्शन में हो रहा हो तो वो नेगेटिव work होता है हमेशा। आपने पढ़ा होगा, अगर आपने हमारी सीरीज देखी है, day one day two day three crash course का आपने देख लिया तो ये क्वेश्चन आपके लिए बच्चा है, ठीक है। तो मैं इसे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। नेगेटिव होगा इसमें, कैसा होगा, नेगेटिव work होगा ये। One work done by the gravity is, जो work डन ग्रेविटी कर रही है वो क्या है, नेगेटिव work है, क्योंकि ग्रेविटी लग रही है नीचे को और जो ऑब्जेक्ट आ रहा है वो आ रहा है ऊपर को, तो मतलब force लग रही है नीचे को और work जो ऑब्जेक्ट आ रहा है ऊपर को, तो दोनों डिफरेंट डायरेक्शन में है तो work होगा नेगेटिव। और अगर आपने वो तीनों नहीं देखी है तो जाके देखिए पहले twenty five day crash course. If the speed of car become three time then its kinetic energy become, देखो किसी कार स्पीड की कार की स्पीड बिकम थ्री टाइम है then its kinetic energy become, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, देखो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, नाइन टाइम होगी, सिक्स टाइम होगी, थ्री टाइम होगी, ट्वेल्व टाइम होगी। तो इसका सिंपल सा आंसर है काइनेटिक एनर्जी पहले आपको पता होना चाहिए एक बटा दो एम वी स्क्वेयर होती है। अब क्या करोगे आप, एक बटा दो मास, तो मास ही रहने दो, वी, ये क्या बोला स्पीड ऑफ कार, मतलब स्पीड मतलब वेलोसिटी जो है कार की वो थ्री टाइम होगी, तो वी की जगह डाल दो थ्री वी, थ्री टाइम होगी तो वी स्क्वेयर है। तो देखो इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, वन अपॉइंट टू एम तीन तीन नौ, नौ वी स्क्वेयर, तो देखो नौ एक बटा दो एम वी स्क्वेयर। अब जो एम वी स्क्वेयर है तो काइनेटिक एनर्जी है, तो और इसके साथ नौ गुणा हो गया तो ये कितनी होगी, नाइन टाइम होगी, कितनी होगी, नाइन टाइम, बी ऑप्शन। अगला question, the unit of force constant is, देखो यूनिट क्या है force कांस्टेंट की, ये ध्यान रखिएगा, इसके अपने पास नोट कर लीजिएगा, newton metre, newton per metre, newton metre minus one, ठीक है, तो एन एम माइनस वन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों ये कैसी लग रही है आपको वीडियो जरूर बताएं, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। द यून ये हो गया।
Lift a luggage of 15 kg from the ground and puts its on head 1.5 metre above the ground, the work done by him on the luggage will be. देखो ये क्या बोल रहे हैं कि लिफ्ट क्या किया, एक लगेज लिफ्ट किया पंद्रह के जी का और उसको ग्राउंड से, कहाँ से किया, ग्राउंड से लिफ्ट किया और उसको रख दिया कहाँ, हेड पे, सिर पे रख दिया। देखो जैसे ये कोई इंसान है, इसने क्या किया, लगेज यहाँ था, इसको लिफ्ट किया, अपने सिर पे रख दिया और ये सिर को, सिर को रखने में जितना उसने डिस्टेंस पूरा किया वो था 1.5 metre. The work done by the him on the luggage will be, इसने वर्क डन कितना किया लगेज पे, ये आपके पास इधर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, डरने वाली कोई बात नहीं है। देखो जहाँ को उसने force लगाई लगेज भी वहाँ को उठा, तो ये तो जीरो work तो नहीं है, ये जीरो work नहीं है, तो work तो कुछ हुआ है। जहाँ को इसने उठाया वहीं को इसने ऊपर को उठाया तो जो ऑब्जेक्ट है वो भी ऊपर को उठा, तो work तो इधर हुआ है। तो क्या work हुआ है ये देखते हैं। सबसे पहले मास कितना है इसका, पंद्रह के जी, और और डिस्टेंस कितना इसने पूरा किया, डिस्टेंस दोस्तों इसने पूरा किया 1.5 metre. Work done by him कितना है, work डन ये हमारे को निकालना है, डब्ल्यू work डन हमें निकालना है। बाकी जो ग्रेविटी है वो जो टेन मीटर के पर सेकंड की तरह काम कर रही है, ये है। अब देखो work डन का फॉर्मूला क्या है, W is equal to force into displacement, force into displacement. और दोस्तों force इंटू डिस्प्लेसमेंट है, force आपको पता है कितनी लग रही है, नहीं पता है, force आपको नहीं पता है तो force निकालनी पड़ेगी। force का फॉर्मूला होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। मास कितना है पंद्रह, एक्सेलरेशन कितनी है, एक्सेलरेशन कितनी है। देखो एक्सेलरेशन जो होती है वो हम क्या लेंगे, ग्रेविटी लेंगे, क्योंकि ग्रेविटी क्या है यहाँ पे एक्सेलरेशन का काम कर रही है जी, इसलिए आपको क्वेश्चन में दिया है। ग्रेविटी भी क्या है, एक एक्सेलरेशन ही है जो यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। तो ये इस पर क्या लगेगा, एक्सेलरेशन लगेगा, कौन सा, टेन मीटर पर, टेन मीटर पर सेकंड। तो ये आ जाएगा आपके पास, force आ जाएगी एक सौ पचास, क्या आ जाएगी, force आ जाएगी आपके पास एक सौ पचास। अब जो force है वो आ जाएगी एक सौ पचास और डिस्प्लेसमेंट आ गई आपके पास ए वन पॉइंट फाइव। देखो इसका दस ले लेंगे नीचे तो जीरो से जीरो कट गया, पंद्रह पंद्रह बचा, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, तो आपके पास आ गया दो सौ पच्चीस जूल। क्या आ गया दोस्तों, दो सौ पच्चीस जूल, बी ऑप्शन। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following activity is not based upon friction, तो इसमें स्पीकिंग है जो फ्रिक्शन पे बेस्ड नहीं है। With the increase in the pressure the speed of with with increase in pressure the speed of sound will increase, decrease, remain same, first increase and then decrease. अगर मैं फिर से बोल रहा हूँ कि अगर आपने हमारे क्रैश कोर्स नहीं देखा है तो देखिए 25 डे physics क्रैश कोर्स, उससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और हमें सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छी लग रही है। With the increase in pressure the speed of sound will be remain same.
को साउंड, स्पीड ऑफ साउंड का pressure जो है स्पीड ऑफ साउंड पे कोई इफेक्ट नहीं डालता। क्या करता है, कोई इफेक्ट नहीं डालता है दोस्तों। A jet engine work on the principle of conservation of linear momentum, option C इसका आंसर है। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होगा, रिपीट हुआ है, रिपीट होगा ही होगा। ये क्वेश्चन मतलब मैं बोल रहा हूँ कि अगर पेपर हमारा आज तक 15 बार हुआ है hp tet का, तो ये 10 बार ये क्वेश्चन आता है। Jet engine work on the principle of linear momentum. Identify the scalar quantity, इनमें से स्केलर क्वांटिटी कौन सी है आइडेंटिफाई कीजिए। तो डिस्प्लेसमेंट तो नहीं है, एक्सेलरेशन भी नहीं है, मोमेंटम भी नहीं है, क्योंकि ये एक दोनों तीनों लिंक करते हैं। काइनेटिक एनर्जी इधर स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। क्या है स्केलर, डिस्टेंस आपका स्केलर क्वांटिटी है। तो आपका जो, अ, 85 है, मतलब question identify the scalar quantity, इसका आंसर होगा आपके पास काइनेटिक एनर्जी। आगे चलते हैं दोस्तों और देखते हैं। A coolie carries 10 kilogram load on his head and travels 100 meter on straight horizontal road. The work done in the coolie is. देखो दोस्तों ये work डन क्या होगा, जीरो होगा। क्यों होगा अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो कूली ने क्या किया, कूली के सिर पे कोई चीज़ है, ठीक है, और वो चल कैसे रहा है, ये आपका रोड है, ये आपका रोड है, ये आपका रोड है। कूली चल इस डायरेक्शन को रहा है, सामान उसने ऊपर उठा रखा है, ठीक है, ठीक है, मतलब वो force लगा रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक है, force लगा रहा है इस डायरेक्शन में और सामान है ऊपर को। तो इसके बीच देखो, इसके बीच कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो ये जो जब आप करोगे फोर, आपका जो work होता है वो होता है एफ एस डॉट एस, तो एफ एस कॉस थीटा। जब आप कॉस थीटा की जगह 90 डालोगे तो ये जीरो बन जाएगा, work डन जीरो बन जाएगा। तो इसलिए मैंने बोला कि इसमें work डन क्या होगा, जीरो। जहाँ भी आपका एंगल 90 डिग्री बनेगा वहाँ आप सीधा जीरो आंसर लगाएंगे। जैसे इसने सिर पे सामान उठाया था और चल रही आगे हो रहा था, तो इस, इसके चलने और जो इसने सामान उठाया है उनके बीच 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो इस केस में हम बोलते हैं कि work डन कुछ नहीं हुआ, जीरो हुआ है। और जो पहला वाला क्वेश्चन था जहाँ पे हमने work डन निकाला था, ये वाला क्वेश्चन था एक जिसमें उठाया। देखो दोस्तों इसमें चलने की बात नहीं की थी, इसमें सिर्फ उठाने की बात की थी। तो इसने नीचे से उठाया, तो इसने force भी उसी डायरेक्शन में लगाई जिस डायरेक्शन में इसने सामान को रखा, इसने सामान उठाया, तो वो अलग केस था, ये अलग केस था। अगर चलने की बात भी की जाए तो वो 90 डिग्री का बन जाता है, जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट और वो force work आपका जो force होती है और डिस्प्लेसमेंट होती है 90 डिग्री के एंगल में आ जाती है और work डन जीरो हो जाता है।
Out of the following which can be negative. तो दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा गलत है। Out of the following which can not be negative, इनमें से बताइए कौन सा नेगेटिव नहीं हो सकता। तो डिस्टेंस ऑप्शन डी इसका आंसर होगा, जो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता।
Which of the following is the scalar quantity, इनमें से स्केलर क्वांटिटी कौन सी है? मोमेंटम, work, force, acceleration. तो इसका डायरेक्ट आंसर होगा work. Work क्या है आपका? स्केलर क्वांटिटी है। Work क्या है? स्केलर क्वांटिटी। बाकी force, एक्सेलरेशन और मोमेंटम आपका स्केलर क्वांटिटी नहीं है, ये वेक्टर क्वांटिटी है। अगर आपको पता है वेक्टर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी कौन सी होती है? जिसके पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। स्केलर होती है जिसके पास क्या होता है? सिर्फ एक चीज़ होती है, मैग्नीट्यूड ही होता है। Calculate the work done by a constant force F and acting on a body producing by dis-, producing a displacement in the body. तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, work डन पूछा है कि calculate the work done by constant force F, ये एफ है, ये एस है। तो बताओ, उम, work डन कैलकुलेट करना है, force भी दी है, work डन का फॉर्मूला क्या होता है? W is equal to F dot S. तो डब्ल्यू एफ, force क्या है आपके पास? टू आई, देखो यहाँ पे लिखता हूँ, force क्या है आपके पास? Two I three J minus five K. तो W is equal to F dot S, F two I three J minus five K और एस है आपके पास two I four J plus three K, ठीक है। अब देखो आप क्या करोगे, डॉट प्रोडक्ट आपको पता है आई की आई से गुणा करोगे, टू आई और टू आई, तो ये बन जाएगा फोर, ये बन जाएगा फोर, आई से आई कट जाएगा, three I four J, three J four J, तो ये आ जाएगा प्लस का निशान, तीन चौके बारह, माइनस ये आ जाएगा पाँच और ये आ जाएगा तीन, तो पंद्रह। तो देखो सोलह माइनस पंद्रह वन, तो ये आ जाएगा one joule, C, option C. The slope of V T graph is given. देखो स्लोप होता है जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है दोस्तों, वो क्या देता है? सिंपल सी बात है, वो देता है एक्सेलरेशन। और इसकी जगह एरिया होगा, अगर एरिया होगा स्लोप की जगह, area of V T graph given displacement. तो ये बात देखिएगा, स्लोप देगा आपका एक्सेलरेशन और एरिया होगा इसकी जगह तो ये देगा आपका displacement. For which of the following does the centre of mass lie outside of body. इनमें से किसका centre of mass outside of body lie करता है? तो रिंग। देखो रिंग क्या होती है? रिंग होती है एक होल, ये जैसे ये गोला, जो गोल से रिंग सी होती है ना, गोल बिल्कुल, उसके अंदर कुछ नहीं होता, तो इसका ही मास होता है जो आउटसाइड द बॉडी लाई करता है सेंटर ऑफ मास, क्योंकि इसमें सेंटर में कहाँ लाई करेगा, नहीं कर सकता।
Which of the following can not be negative, इसमें से कौन सा नेगेटिव नहीं हो सकता दोस्तों? तो टोटल पाथ लेंथ ऐसी चीज़ है जो कभी भी नेगेटिव नहीं होती, जिसे आप डिस्टेंस के नाम से भी जानते हैं। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत ईजी क्वेश्चन था, ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। अगला question, which is non central force, central force और नॉन सेंट्रल force क्या होती है? तो दोस्तों सेंट्रल force वो होती है जिसमें आप क्या करते हैं, Central force is that radially pointing and the magnitude is depend on the distance from the source, कि उसका डिस्टेंस कितना है सोर्स से, उसका मैग्नीट्यूड डिपेंड करता है उस पर, ठीक है। और ये कौन कौन सी होती है, जैसे कि gravitational force of a point mass, electrostatic force due to point charge, तो ये होती है। और नॉन सेंट्रल force क्या होती है, force between two particle that is not directed along the line connected them, तो ये होती है आपकी नॉन सेंट्रल force. तो जैसे कि ग्रेविटेशनल force, इलेक्ट्रोस्टैटिक force आपकी क्या होती है, सेंट्रल force होती है, इसे नोट कर लीजिएगा अपने पास। और नॉन सेंट्रल force जैसे न्यूक्लियर force होती है, ये नॉन सेंट्रल फोर्सेज होती है। अगला question, match the item, item match कीजिए, ये ऐसे यूनिट्स है। टाइम की यूनिट होती है सेकंड, pressure की होती है Pascal, इलेक्ट्रोकैपेसिटेंस की होती है फेराडे, हीट की होती है जूल। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the value of escape velocity is minimum of, किसमें मिनिमम होती है, तो आपकी पता है आपको अर्थ में कितनी होती है, 11.2 मीटर, अ, किलोमीटर पर सेकंड, किलोमीटर पर सेकंड ये होती है आपकी अर्थ की। और the value of escape velocity minimum, मतलब कि किसमें सबसे कम एनर्जी लगेगी आपको उसके सरफेस से बाहर निकालने के लिए। मतलब एस्केप वेलोसिटी क्या होती है, ऐसी वेलोसिटी जो आपको किसी के एटमॉस्फेयर से निकालने में हेल्प करती है। जैसे कि अर्थ है, अर्थ से बाहर फेंकने में, कोई भी अर्थ से बाहर कोई चीज़ फेंकनी है तो उसमें कि, कौन सी कितनी वेलोसिटी आपको चाहिए मिनिमम, तो वो चाहिए 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, ये होती है एस्केप वेलोसिटी, ठीक है। और सबसे कम किसकी होती है दोस्तों, मून की सबसे कम एस्केप वेलोसिटी होती है सबसे, क्योंकि मून की ग्रेविटी सबसे कम होती है, मून में सबसे कम ग्रेविटी होती है इसकी, और ग्रेविटी ही ऐसी चीज़ है जो हमें हमारी धरती में रहने, रहने, रहने पर मजबूर करती है, हमें नीचे की ओर दबाव लगाती है। तो मून में सबसे कम होती है, इसलिए मून की जो मिनिमम जो एस्केप वेलोसिटी होती है वो भी मिनिमम होती है। आगे बढ़ते हैं, what does the area under velocity time graph represent. मैंने बोला है अगर area under velocity time graph होगा, एरिया होगा तो डिस्प्लेसमेंट होगा, और अगर स्लोप होगा वेलोसिटी टाइम ग्राफ में वो आपका देगा एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे है एरिया, तो ये होगा डिस्प्लेसमेंट, ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। The escape velocity for a body projected vertically upward from the surface of the earth is 11.2 kilometre per second. If the body is projected at the angle of 45 with the vertical, vertical the escape velocity of the body will be, तो अब एस्केप वेलोसिटी बॉडी के क्या हो जाएगी। तो दोस्तों इसका सिंपल सा आंसर है, इसका आंसर है कि the escape speed does not depend on the angle of projection, की जो एस्केप वेलोसिटी होती है वो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे डिपेंड नहीं करती कि आपने एंगल क्या बना रखा है। एंगल 45 का हो चाहे 60 का हो, आपकी जो एस्केप वेलोसिटी है वो मिनिमम कितनी होती है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, वो आपकी लगेगी ही लगेगी। ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। अगला question, per second is the unit of, मैंने बता दूँ आपको, इसको नोट कर लीजिएगा, पर सेकंड यूनिट होती है डिस्टेंस की। अगला question, a car move from X to Y with the uniform speed of V and return from the Y to X with the uniform speed V two, the average speed of the trip is. तो दोस्तों ये एक शॉर्ट ट्रिक होती है कि अगर जब सेम डिस्टेंस सेम होता है, ठीक है, और वेलोसिटी डिफरेंट होती है, तो एवरेज वेलोसिटी निकालने का जो फॉर्मूला होता है two V one V two divide by V one v two. और यही चीज़ यहाँ पे पूछी है, देखो इसका होगा ऑप्शन डी आंसर। और अगर इसकी वी वन की जगह पाँच किलोमीटर और वी टू की जगह दस किलोमीटर भी होता तब भी आप इस फॉर्मूले में डाल के इसका आंसर निकाल सकते थे। जैसे कि वी वन की जगह पाँच गुणा दस, पाँच प्लस दस पंद्रह, तो इसको सॉल्व करके जो भी आंसर आता है वो इसकी एवरेज एक्स के एवरेज वेलोसिटी होती। A body of M K G start from the rest at travel. देखो बॉडी का मास कितना है, मास है M K G. Start from rest मतलब इनिशियल वेलोसिटी है जीरो, यू जीरो है। एंड ट्रैवल डिस्टेंस कितना ट्रैवल कर रही है, एस। डिस्टेंस कितना ट्रैवल कर रही है, एस। टाइम कितना है, T second. Force acting on the it, तो बताओ force को कितनी force एक्ट कर रही है। तो force होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, मास आपको पता है, एक्सेलरेशन आपको निकालना है। तो इन चारों का रिलेशन बताइए जहाँ से आप एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। तो मुझे तो सबसे जो इजी इसका रिलेशन दिखता है वो तो वो दिखता है S is equal to U T plus half A T square. अगर आपने हमारी twenty five day crash course नहीं देखा तो जाके देखिए, वहाँ पे सब कुछ करा रखा है। फर्स्ट सेकंड थ्री जो first video day one day two day three के जो टॉपिक थे उनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन है। एस यू टी देखो इनिशियल वेलोसिटी जीरो तो ये जीरो हो गया, हाफ एक्सेलेरेशन कितना है, एक्सेलेरेशन आप निकालोगे यहाँ से, यहाँ force निकालने के लिए आपको एक्सेलेरेशन चाहिए और टाइम आपके पास है टी, तो टी इसके यहाँ लिख दोगे। तो एस एक्सेलेरेशन निकाल दो तो ये आ जाएगा A is equal to S, S के नीचे चल जाएंगे ये टू चल जाएगा एस के साथ और ये आ जाएगा टी स्क्वेयर। तो ए आ गया आपका two S divide by T square, two S divide by T square. तो F is equal to M A, तो एम मास एक्सेलेरेशन आ गया two S divide by T square. इसको अरेंज कर दो तो आ जाएगा two M S divide by T square. तो ये इसका आंसर होना चाहिए जो force आई आपके पास। तो इसे होगा दोस्तों टी एम एस टी, देखो two M S T square और यूनिट हो जाएगी न्यूटन, force की होती है न्यूटन। ऑप्शन ए इसका आंसर है। अब दोस्तों मैंने आपको प्रॉमिस किया था वन लाइनर जो क्वेश्चन आ सकते हैं इंपॉर्टेंट है। When we lift a weight what type of force we do apply lift the weight. अगर हम किसी वेट को उठाते हैं तो हम कौन सी force लगाते हैं, मस्कुलर, मस्कुलर force लगाते हैं। What type of force does a player apply while running. तो रन करते हैं तो कौन सी force, force लगाते हैं, muscular force. Muscular force is also called as contact force, contact force muscular force को बोलते हैं। Carrying of a heavy load by the animal through cart is the example of muscular force. A ball rolling on the floor stop itself and type of force friction. जब बॉल खुद ही रुक जाए फ्लोर में चल, चलते तो फ्रिक्शन की वजह से रुक रही है। If we stop hitting the pedal of running bicycle it stop itself will the force is responsible for force of friction.
Magnetic force is the example of non contact force, इसमें कॉन्टैक्ट नहीं होता दो चीज़ों का आपस में। What happen when the some poles of the magnet brought closer, तो वो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे सेम पोल्स, और अगर अपोजिट लाएंगे तो वो अट्रैक्ट करेंगे। तो दोस्तों ये थे वन लाइनर, ये मैं आज आपको डेमो के लिए लाया हूँ। अगर आपको और वन लाइनर चाहिए, ठीक है, इस वीडियो की सीरीज के साथ, तो जरूर कमेंट कीजिए कि सर वन लाइनर लास्ट में ऐड कीजिए और, और ज़्यादा ऐड कीजिए। उससे देखो फ़ायदा क्या होगा कि आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपका क्या है, आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन के फॉर्म में मिल जाएंगे। और दोस्तों कैसी लगी वीडियो, अगर अच्छी लगी तो सब्सक्राइब को जरूर कीजिए, लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।